देखिए, मैं यहाँ पर सिंगल सेल के अंदर XLOOKUP formula अप्लाई कर रहा हूँ और जैसे मैं सिंगल सेल के अंदर XLOOKUP formula अप्लाई करूँगा तो ये जो दूसरी सेल जो है डिपार्टमेंट, नेटवर्थ, कंट्री, इसमें XLOOKUP ऑटोमेटिकली डेटा ला करके रख देगा। तो मैं आपको ये चीज़ सिखाने वाला हूँ। जैसे मैं एंटर करता हूँ, ये देखिए, मैं इसे कॉपी करता हूँ, ये देखिए, मैं इसे कॉपी करता हूँ, ये देखिए। तो आज हम ये सीखने वाले हैं, बनी रहेगा मेरे साथ इस वीडियो में। अगर आप चाहें तो इस Practice File को डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैंने इस Practice File का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इजी Explain में, जहां हम सीखते हैं मुश्किल चीज़ों को बड़े ही आसान तरीके से। मैं हूं आकाश और आज हम सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट Excel में, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट Excel 365 में हम XLOOKUP का यूज़ करेंगे और किस तरह से हम सिंगल लुकअप लगा करके मल्टीपल आउटपुट लेकर के आ सकते हैं। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही आसान है, बहुत ही छोटी सी ट्रिक है। हमें यहाँ पे लिखना है इक्वल्स टू XLOOKUP। ठीक है, मैंने XLOOKUP के ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मैंने बहुत अच्छे से समझाया है उसमें कि XLOOKUP कैसे काम करता है। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दिया है। तो हमें लिखेंगे XLOOKUP, उसके बाद वो पूछता है Lookup Value, यानी कि आपको ढूंढना क्या है। ये मैंने सेलेक्ट किया, कॉमा, कहाँ ढूंढना है, इस पूरी की पूरी कॉलम में है वो, कॉमा लेकर के क्या आना है। अभी मुझे सिर्फ नेम लेकर के आना है तो मैं सिर्फ नेम को सेलेक्ट करूंगा, इस नेम वाली रेंज को। ठीक है, लेकिन मुझे क्या करना है कि मुझे डिपार्टमेंट भी लाना है, उसके बाद मुझे नेटवर्थ भी लानी है, उसके बाद मुझे कंट्री भी लानी है, उसके बाद मुझे जेंडर भी लाना है। तो मैं क्या करूँगा, इस पूरी की पूरी टेबल को सेलेक्ट कर लूँगा। ठीक है, मैंने नेम से लेकर के जेंडर तक सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद कॉमा ज़ीरो, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज, उसके बाद एंटर। तो मैं जैसे एंटर करूँगा तो मैंने सिर्फ इस पर्टिकुलर सेल में फॉर्मूला लगाया था और जैसे मैंने इसमें फॉर्मूला लगाया तो वो ऑटोमेटिकली दूसरे सेल्स में भी पॉपुलेट हो गया फॉर्मूला और उसने दूसरे सेल्स का भी डेटा उसमें ला करके रख दिया है। ठीक है, अब इसी फॉर्मूला को अगर मैं सेकंड वाली सेल में आकर के कंट्रोल डी दबाता हूँ, डुप्लीकेट करता हूँ, तो वो सेकंड वाली सेल के जितने भी रोज़ हैं उन सब में भी फॉर्मूला आ जाएगा और वो डेटा लेकर के आएगा। इसी तरह से मैं थर्ड वाली सेल में जब इसी फॉर्मूला को कॉपी पेस्ट करता हूँ तो वहाँ पर भी वो चीज़ आ जाएगी। तो इस तरह से आप सिंगल लुकअप लगा करके मल्टीपल आउटपुट लेकर के आ सकते हैं अगर आप माइक्रोसॉफ्ट Excel 365 में XLOOKUP यूज़ करते हैं तो। ये बहुत ही पावरफुल फीचर है, मुझे लगा कि मुझे आपको बताना चाहिए तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को और भी बेहतरीन वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद।